हेलो प्यारे दोस्तों, नमस्कार। कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल sharma reasoning classes के अंदर। प्यारे दोस्तों, बोर्ड अभी भी कुछ एक भर्ती परीक्षाओं के अंदर आनाकानी कर रहा है, भर्ती परीक्षाओं के परीक्षा परिणाम को लेकर के। तो उसी को लेकर के आज की यह खबर है कि बोर्ड अभी भी परीक्षा में परिणाम में आनाकानी कर रहा है, अभी तक जारी नहीं किया परीक्षा परिणाम। छात्र अभी भी संशय में, यानी कि दोस्तों छात्र जो है वो अभी भी डाउट के अंदर है कि परीक्षा परिणाम जारी होगा या नहीं होगा। ठीक है, आखिर क्या होने वाला है ऐसा, आखिर क्या होने वाला है ऐसा, तो वो अपने आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक जरूर देखना। वन बाय वन हम सारी बातें इसमें क्लियर करेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखो, हॉस्पिटल केयर टेकर भर्ती की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। आठ महीने बाद भी परिणाम जारी नहीं है, छात्र संशय में। फिर से rpsc की लेट लतीफ़ी आई सामने। फिर से जो rpsc बोर्ड है, यानी कि राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन जो बोर्ड है, उसकी लेट लतीफ़ी सामने आई है। राजस्थान लोक सेवा आयोग ने आठ महीने के बाद भी हॉस्पिटल केयर टेकर भर्ती का परिणाम जारी नहीं किया है। सरकारी अस्पताल अस्पतालों में मरीजों को रोजाना आने वाली परेशानियां और मैनेजमेंट का काम संभालने के लिए हॉस्पिटल केयर टेकर के पचपन पदों पर भर्ती निकाली गई थी। दस फरवरी को परीक्षा हुई थी, परिणाम अभी तक जारी नहीं हुआ। फरवरी के अंदर परीक्षा हुई थी दोस्तों, और अभी चल रहा है सितंबर, ठीक है ना, और अभी तक देख लो कि इसका जो परिणाम है वो जारी नहीं हुआ है। ऐसे में सरकारी नौकरी लगने का सपना पूरा होता नजर नहीं आ रहा है। जल्द परिणाम जारी नहीं होने पर अभ्यर्थियों को विधानसभा चुनाव की आचार संहिता लगने पर भर्ती में देरी होने का डर है, जबकि एक महीने के बाद ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट परीक्षा का परिणाम जारी हो गया है। हॉस्पिटल केयर टेकर के पदों पर भर्ती नहीं होने के कारण सरकारी अस्पतालों में मैनेजमेंट स्टाफ की कमी की वजह से अस्पताल प्रबंधन सिस्टम गड़बड़ाने लगा है। करीब सत्ताईस सौ छात्रों ने परीक्षा के लिए आवेदन किया था। टोटल आवेदन किया दोस्तों सत्ताईस सौ छात्रों ने। पोस्ट जो थी वो थी पचपन। कितनी पोस्ट थी? पचपन पोस्टें थी इसके अंदर, ठीक है ना दोस्तों। अब बात करें उपेन यादव <clears throat> जो कि प्रदेशाध्यक्ष हैं राजस्थान बेरोजगार एकीकृत महासंघ के, उन्होंने क्या कहा है कि हॉस्पिटल केयर टेकर भर्ती परीक्षा का परिणाम जल्द जारी किया जाए, जिससे आचार संहिता लगने से पहले युवाओं को नौकरी लग सके। दोस्तों बोर्ड के ऊपर अब मैक्सिमम पीक लेवल का प्रेशर है, सबसे ज़्यादा लेवल का प्रेशर है। किस वजह से? क्योंकि अब आगे आचार संहिता लगने वाली है और उससे पहले पहले बोर्ड को भर्ती परीक्षा भी करवानी है, पूरी भर्तियों का परिणाम भी जारी करना है। तो जितना मैक्सिमम ग्रैब हो सकता है बोर्ड को उतना करना चाहिए। मानते हैं कि ये टाइम काफ़ी मेहनत मशक्क़त का है, लेकिन बोर्ड इसके अंदर चाहे तो खरा साबित उतर सकता है, ठीक है ना दोस्तों। तो देखते हैं कि अब इसके अंदर परिणाम कब तक जारी होगा। वैसे उपेन्द्र यादव जी ने ट्वीट भी कर दिया है, बोर्ड मेंबर से भी, बोर्ड के अधिकारियों से भी उनकी वार्तालाप हुई है, डिस्कशन हुआ है।
बाकी अभी देखते हैं कि आगे क्या होता है, ठीक है ना दोस्तों। तो दोस्तों ये था आज का important update. अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर जितना हो सकता है दबा के करो, और जो लोग चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लो ताकि हमारे आने वाली ऑफिशियल वीडियोस आप तक पहुंचती रहे। इसके अलावा दोस्तों जो लोग government exams की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए हमारे चैनल के ऊपर प्लेलिस्ट है, आप लोग वहाँ से वीडियोस देख सकते हो। प्लस जिसने अभी तक हमारे telegram channel को ज्वाइन नहीं किया है तो जाओ यार फटाक से telegram channel को ज्वाइन करो। जैसा मैंने आपको बताया था जब वहाँ पे 100 विद्यार्थी ज्वाइन कर जाएंगे हम लोग क्लासेस का सेशन स्टार्ट कर देंगे, आपके लिए बैक टू बैक हम क्लासेस लाना स्टार्ट कर देंगे। तो जाओ और ज्वाइन करो और लोगों को भी करवाओ, ठीक है। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, लव you all.